Hello Friends, दोस्तों सबसे पहले तो happy Diwali to you all and all your family members. Enjoy करें, मस्ती करें। अब दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस वीडियो में हम यहाँ पे दो टीवी का comparison review करने वाले हैं। ये दोनों टीवी Hisense की हैं। यहाँ पे दोनों टीवी एक है 32 इंच की और, और एक है 40 इंच की। तो दोस्तों आज हम इन दोनों बीच में comparison review करने वाले हैं। अगर दोस्तों आपके मन में कोई ऐसे ही सवाल है कि इन दोनों टीवी में से कौन सी टीवी बेस्ट रहने वाली, तो दोस्तों आप एकदम सही वीडियो में है। इस वीडियो को देखने के बाद आपका वाला डाउट क्लियर होने वाला है। तो दोस्तों मैं हूं समीर, आप देखें Technology Secrets, बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये जो 32 इंच वाली है ये आपको फ्लिपकार्ट और अमेजन दोनों पे देखने को मिल जाएगी, और जो 40 इंच वाली है ये आपको सिर्फ और सिर्फ फ्लिपकार्ट पे ही देखने को मिल रही है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं वेरिएंट और रेट की, तो यहाँ पे दोनों में आपको सिंगल वेरिएंट देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपको वन जी बी रैम और एट जी बी की इंटरनल स्टोरेज आपको मिल जाएगी। बाकी जो प्राइस रेट का जो कंपैरिजन है वो तो आप देख ही पा रहे हैं। और दो, और दोस्तों जो प्राइस रेट है ये थोड़े से अप डाउन होते रहते हैं, क्योंकि कभी कोई ऑफर चलता है तो कभी कोई ऑफर नहीं चलता है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें कलर्स की, तो आपको दोनों में सिंगल कलर देखने को मिल जाएगा जो कि ब्लैक कलर का होगा। अगर दोस्तों यहाँ पे कुछ फिजिकल ओवरव्यू में अगर इसके कुछ डिज़ाइन डिज़ाइन की अगर बात करें तो यहाँ पे दोनों में आपको स्लीक डिज़ाइन मिल जाती है, जिसमें आपको जो स्क्रीन के जो आस पड़ोस जो बेजिल्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा कम है, जिससे आपका जो व्यूइंग एक्सपीरियंस है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होने वाला है। और साथ ही साथ मैं आपको एक और चीज़ बता देना चाहूँगा, ये टीवी जो है वो वो एक तरह की प्लास्टिक पे ही बेस है। ये ये टीवी पूरी तरीक़ों से प्लास्टिक पे बनी हुई है, लेकिन दोस्तों जो प्लास्टिक है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है और साथ ही साथ काफ़ी मजबूत भी है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें इसमें कुछ फिजिकल ओवरव्यू में, अगर इसमें बैक साइड की बात करें तो सबसे पहले पोर्ट्स की बात करते हैं। तो दोस्तों आपको दोनों टीवी में काफ़ी पोर्ट्स आपको देखने को मिल जाती है। आपको उतनी आपको उतनी पोर्ट्स देखने को मिल जाएंगी जितनी टीवी में ज़रूरी होती है। आपको दो यूएसबी, दो एचडीएमआई और यहाँ पे डिजिटल ऑडियो आउटपुट पोर्ट्स आपको मिल जाएगी, और भी आपको कई तरह की पोर्ट्स आपको मिल जाती हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें कुछ थिकनेस की, तो दोस्तों यहाँ पे थिकनेस का मतलब होता है मोटाई। तो दोस्तों यहाँ पे आपको 32 इंच वाली जो है इसमें विदाउट स्टैंड अगर इसकी थिकनेस यहाँ पे तो 73 एम एम है और विद स्टैंड यहाँ पे 193 एम एम है। वही जगह यहाँ पे अगर 40 इंच की बात करें तो विदाउट स्टैंड 82 एम एम है और विद स्टैंड 204 एम एम है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें 32 इंच में अगर वेट की, तो यहाँ पे विदाउट स्टैंड 3.9 केजी और विद स्टैंड 4 केजी। वही जगह यहाँ पे अगर 40 इंच की बात करें तो विदाउट स्टैंड 5.8 केजी है और यहाँ पे विद स्टैंड यहाँ पे 5.9 केजी है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें इन द बॉक्स कंटेंट की कि आपको इन द बॉक्स में कौन कौन सी चीज़ें मिल जाती हैं, तो दोस्तों आपको कंटेंट जो है वो दोनों में सेम टू सेम दे रखा हुआ है। आपको डेस्कटॉप स्टैंड मिल जाता है, साथ ही साथ आपको वॉल माउंट स्टैंड भी आपको मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। आपको एक रिमोट मिल जाएगा, आपको दो ट्रिपल ए टाइप बैटरीज आपको मिल जाएंगी जो कि आपके रिमोट में काम आएंगी। साथ ही साथ आपको यहाँ पे एवी इन कन्वर्टर आपको मिल जाता है, जिसके थ्रू आप यहाँ पे सेट वो जो होता है सेट टॉप बॉक्स, तो आप उसको भी यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं अगर आपको इसमें कनेक्ट करना हो तो। अगर दोस्तों यहाँ पे बात करें यहाँ पे कुछ डिस्प्ले की, तो दोस्तों यहाँ पे डिस्प्ले काफ़ी अच्छा दे रखा हुआ है दोनों में। यहाँ पे 32 इंच में अगर साइज़ की बात करें तो 32 इंच है और यहाँ पे 40 इंच है। बाकी यहाँ पे टाइप की बात करें तो यहाँ पे 32 इंच में एच डी रेडी है और एल ई डी है। वही वही जगह दोस्तों यहाँ पे 40 इंच में फुल एच डी आपको डिस्प्ले मिल जाता है, काफ़ी अच्छा डिस्प्ले है, ये भी एल ई डी पे बेस है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें रेजोल्यूशन की, तो यहाँ पे 32 इंच में one three six into seven six eight pixels आपको मिल जाती है। वही जगह 40 इंच में one nine two zero into one zero eight zero pixels आपको मिल जाते हैं। बाकी रिफ्रेश रेट आपको दोनों में सिक्सटी हर्ट्ज मिलने वाला है। बाकी पैनल टाइप दोनों में सेम है, वी ए है विद डीलेड टेक्नोलॉजी पे दोनों बेस हैं। और स्क्रीन टू बॉडी रेशियो काफ़ी अच्छा दे रखा हुआ है, यहाँ पे 91 से ऊपर आपको मिल जाता है। वही जगह यहाँ पे एस्पेक्ट रेशियो दोनों में सिक्सटीन इस नाइन का मिल जाता है और यहाँ पे व्यूइंग एंगल की बात करें तो वन सेवेंटी एट डिग्री के आपको मिल जाता है, यानी कि आप दोस्तों किसी भी एंगल से इस टीवी को वॉच कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें कुछ और फीचर्स की, तो दोस्तों यहाँ पे दोनों में आपको same to same display features मिल जाता है। जैसे कि कुछ फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे ultra vivid high contrast panel आपको मिल जाता है। इस टेक्नोलॉजी से ज़रिए हमें इतनी हेल्प मिलती है कि जैसे कि जो भी वाइट सीन होता है तो हमें बहुत ज़्यादा ब्राइट दिखाई देता है। साथ ही साथ जो ब्लैक सीन्स है, जैसे मान लीजिए आप कोई हॉरर मूवी देख रहे हैं तो, तो उसमें ज़्यादातर ब्लैक सीन्स आते हैं, तो और ज़्यादा आपको डीपर और ज़्यादा आपको डिटेलिंग आपको और ज़्यादा उसमें दिखाई देगी, तो जिसके थ्रू आपका जो विजुअल एक्सपीरियंस है वो एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होने वाला है, यानी बहुत अच्छा होने वाला है। वही जगह यहाँ पे दूसरे फीचर की बात करें तो आपको इसमें नेचुरल कलर एनहेंसर दे रखा हुआ है, जिसके थ्रू आपको इस टीवी में जो कलर्स जो ये टीवी शो करेगी काफ़ी अच्छे आपको दिखाई देंगे। साथ ही साथ यहाँ पे नॉइस रिडक्शन का भी आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है, जिसके थ्रू यहाँ पे आपको जो इमेज है वो क्लियर होएगी, शार्प आपको दिखाई देगी। साथ ही साथ जो डिटेलिंग जो होगी इमेज में वो काफ़ी अच्छी होने वाली है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें इसमें प्रोसेसर की, तो दोस्तों यहाँ पे प्रोसेसर दोनों में सेम टू सेम दे रखा हुआ है। आपको यहाँ पे सीपीयू में क्वाड कोर मिल जाता है। जीपीयू की बात करें तो यहाँ पे आपको माली फोर सेवेंटी एम पी थ्री आपको मिल जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें एंड्रॉइड वर्जन की, तो दोस्तों यहाँ पे आपको दोनों में Android 9 PIE मिल जाता है। इसमें आपको अपडेट्स भी देखने को मिल सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे अगर सॉफ्टवेयर फीचर की बात करें तो यहाँ पे आपको आ, कुछ ऐप्स भी आपको इंस्टॉल मिल जाएंगी। साथ ही साथ आपको इसमें प्ले स्टोर मिल जाता है। सबसे बड़ी बात है, आप आ, कोई भी गेम या तो कोई भी ऐप्स आप इसमें डाउनलोड कर सकते हैं बड़ी आसानी से। और दोस्तों यहाँ पे आपको गूगल असिस्टेंट का यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है, जिसके थ्रू आप यहाँ पे वॉइस के द्वारा इस टीवी को पूरा कंट्रोल कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपके घर में कोई और भी स्मार्ट डिवाइसेज हैं तो आप उससे भी कनेक्ट करके आप आराम से उनको भी कंट्रोल कर पाएंगे। तो ये गूगल असिस्टेंट का ऑप्शन आपको मिल जाता है। साथ ही साथ आपको यहाँ पे क्रोमाकास्ट का भी ऑप्शन मिल जाता है, जिसके थ्रू आप अपने मोबाइल और टीवी को कनेक्ट करके, मतलब वायरलेस ही कनेक्ट करके फिर आप जो भी आप मोबाइल में काम करेंगे वो आपको टीवी में दिखाई देगा। तो काफ़ी अच्छी बात है, काफ़ी अच्छा ऑप्शन आपको दोनों में मिल जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें स्पीकर्स की, तो थोड़ा सा डिफरेंस है। यहाँ पे नंबर ऑफ स्पीकर्स आपको दोनों में दो मिल जाते हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पे 32 inch में आपको यहाँ पे 20 वॉट डी टी एस मिलता है और वही जगह यहाँ पे 40 इंच में आपको 24 वॉट डी टी एस मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पे डी टी एस का मैं एक, एक बार मैं आपको मतलब बता दे रहा हूँ। दोस्तों डी टी एस का मतलब ये होता है कि मान लीजिए आप जो भी इसका जो लिमिट दे रखी होगी वॉल्यूम की, आप दोस्तों अगर 100% पे चलाते हैं तब भी आपकी जो वॉइस जो टीवी जो देगी वो एकदम क्लियर देगी, कहीं से भी वॉइस क्रैक नहीं करेगी या तो फटेगी नहीं। तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस आपका साउंड में भी होने वाला है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें कुछ और फीचर्स की, तो दोस्तों आपको दोनों में सेम फीचर मिल जाते हैं, जैसे ब्लूटूथ वर्जन 5.0 मिल जाएगा, सिंगल बैंड वाईफाई मिल जाता है 2.4 जी का। और दोस्तों ये कोई टच टीवी नहीं है, ये हालांकि एक Android टीवी है। और दोस्तों यहाँ पे बात करें इसके जो रिमोट है उसकी, तो दोस्तों आपको रिमोट में बहुत सारी कीज़ आपको मिल जाती हैं, जैसे कि आपको हॉट कीज़ भी मिल जाती हैं, जैसे कि नेटफ्लिक्स हो गया, YouTube, Google Assistant, Google Play, all app button, आपको इतनी हॉट कीज़ मिल जाती है। साथ ही साथ यहाँ पे एक माइक मिल जाता है जो कि आपका गूगल असिस्टेंट के लिए काम आएगा, जिसके थ्रू आप अपने वॉइस के द्वारा उस टीवी को कंट्रोल कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर रिमोट कंट्रोल टाइप की बात करें तो इसमें आईआर और ब्लूटूथ दोनों इसमें मिल जाता है, जिसके थ्रू जो इसके रिमोट की जो कनेक्टिविटी है वो बहुत अच्छी होने वाली है। तो दोस्तों ये हो गया इसका डिटेल रिव्यू। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों हमें सपोर्ट कीजिए। और दोस्तों again happy Diwali to all and enjoy. तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में।